Hello everyone, welcome to Inspire Classes. तो ये हमारा केमिस्ट्री का जो फर्स्ट चैप्टर चल रहा है मैटर इन आवर Surroundings, तो उसका लेक्चर नंबर थ्री है। लास्ट की दो क्लास तक हम लोगों ने बेसिक बातें समझी थी कि मैटर क्या होता है और मैटर के जो पार्टिकल्स होते हैं उनकी बेसिक कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। टोटल चार कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज़ थी, उनमें से जहाँ पे एक्टिविटी आनी थी मैंने आपको एक्टिविटी से समझा दी थी। तो चारों के चारों प्रॉपर्टीज़ लास्ट दो क्लास तक हम लोग पूरे अच्छे से समझ चुके हैं। और एनसीईआरटी के जो दो तीन क्वेश्चन उसके उसके ऊपर बेस्ड थे वो क्वेश्चन भी मैंने आपको कवर करा दिए थे। आज हम लोग देखेंगे कि फिजिकल क्लासिफिकेशन अगर हम मैटर का करते हैं तो उसके हिसाब से हमारे पास कितने टाइप्स होते हैं मैटर के। आप लोगों ने चार्ट जब बनाया था तो देखा था कि फिजिकल क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग मैटर तीन तरह के होते हैं। Solid स्टेट होती है, लिक्विड स्टेट होती है और गैसेज स्टेट होती है। इसके अलावा अगर आप एनसीईआरटी ओपन करके देखोगे तो लास्ट में इस चैप्टर के एंड में दो स्पेशल स्टेट और दे रखी है, प्लाज्मा स्टेट और बॉस आइंस्टाइन कंडेंसेट। तो वो दो स्टेट भी नेक्स्ट वाली जो क्लास आएगी फोर्थ लेक्चर उसमें कवर करवाऊंगा। तो आज मैं आपको जो बेसिक स्टेट्स ऑफ मैटर होती हैं, Solid, लिक्विड और गैस, वो क्या होती हैं, उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, उनके बारे में पढ़ाऊंगा। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। तो हमारा टॉपिक जो है वो है अभी स्टेट्स ऑफ मैटर। तो तीन स्टेट्स ऑफ मैटर हमारे पास होती हैं, Solids, Liquids और Gases. ठीक है, तीन बेसिक स्टेट तो देखो यही हैं। दो एडवांस लेवल की जो है प्लाज्मा और बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट, उनके बारे में नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। तो ज़्यादा ज़रूरी ये है, इनके बारे में जानना ज़रूरी है। तो एक एक करके तीनों को पढ़ते हैं कि किसको Solid बोलते हैं, किसको लिक्विड बोलते हैं और किसको गैस बोलते हैं। अब देखो आपको एक डायग्राम दिखाया हुआ है Solid लिक्विड गैस का। पार्टिकल्स के बीच में डिस्टेंस देखो, सबसे पास पास जो पार्टिकल्स हैं वो Solid के हैं, थोड़ा सा दूर दूर, थोड़ा बहुत जो गैप है पार्टिकल्स के बीच में वो ज़्यादा है लिक्विड के केस में, और गैसेस के केस में ये गैप बहुत ज़्यादा है। अगर आप इनका मूवमेंट देखो अब ध्यान से, तो देखो सबसे ज़्यादा फ्रीली मूव कौन कर पा रहा है, गैसेस के पार्टिकल्स कर पा रहे हैं। उससे कम मूवमेंट किस में है, लिक्विड के पार्टिकल्स में। और सबसे कम जो चल पा रहे हैं बहुत ज़्यादा क्राउड होने की वजह से, वो Solid के पार्टिकल्स चल पा रहे हैं। तो ऐसा एक से काफ़ी सारी बातें देखो इस डायग्राम में समझ में आती हैं। एक बात तो ये आती है समझ में कि यहाँ पे पार्टिकल्स के बीच में जो फोर्स होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स। पार्टिकल्स के बीच में लगने वाला फोर्स कहलाता है इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स। ये जो फोर्स है गैसेस में वेरी लेस होता है, बहुत कम होता है। लिक्विड्स में सिर्फ लेस लिख सकते हैं कि हाँ बहुत ज़्यादा कम तो नहीं है बट कम है, क्योंकि ये घूम पा रहे हैं इधर उधर। जबकि Solids के केस में ये फोर्स कैसा होता है, बहुत हाई होता है, यानी Solid के पार्टिकल्स आपस में स्ट्रॉन्ग इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स से बंधे हुए होते हैं। ठीक है, इस डायग्राम को जब बनाओगे ना, बना लेना आप आराम से, इनको लिखने की रिक्वायरमेंट नहीं जो मैं नीचे लिख रहा हूँ, इनको सिर्फ सुन के समझ लो, ये सारी बातें आगे आ जाएंगी। डायग्राम में आप बना लेना, यहाँ पे पास पास पार्टिकल बना लेना, यहाँ पे थोड़े दूर दूर बना लेना और यहाँ पे काफ़ी दूर दूर बना लेना पार्टिकल्स, है ना। तो यहाँ पे अब क्या समझ में आया कि इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स जो है गैसेस के पार्टिकल्स के बीच में सबसे कम होता है, इसलिए वो पार्टिकल इतना दूर दूर घूम पाते हैं।
Liquids के पार्टिकल के बीच में वो इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स थोड़ा सा ज़्यादा होता है और Solids के पार्टिकल्स के केस में वो इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, इस चीज़ को डेंसिटी के टर्म्स से समझते हैं। एक वर्ड आप देखोगे सुनोगे यहाँ पे टर्म आएगी एक डेंसिटी। तो डेंसिटी का सिंपल मतलब है क्राउडनेस से। आपको बहुत सिंपल वर्ड में समझाऊं तो क्राउडनेस से मतलब होता है डेंसिटी का हमारे पास। क्राउडनेस, पार्टिकल की क्राउडनेस। अब मुझे बताओ क्राउडनेस कहाँ पे ज़्यादा है, यहाँ पे, यहाँ पे या फिर यहाँ पे? तो ऑब्वियसली बात है कि आप बोलोगे सर Solid वाले केस में पार्टिकल्स बहुत पास पास है तो वहाँ पे क्राउड ज़्यादा है, तो ऑब्वियसली बात है कि Solids की डेंसिटी सबसे ज़्यादा होती है, Liquids की डेंसिटी उससे कम होती है और Gases की डेंसिटी सबसे कम होती है। ये प्रॉपर्टी समझ में आ रही है इस डायग्राम को देख के सारी की सारी। तो डेंसिटी का मतलब क्राउडनेस से हुआ, Solids में क्राउडनेस बहुत ज़्यादा है इसलिए यहाँ पे Solids की डेंसिटी मच हायर होती है Gases की कंपैरिजन में। जब डिफ्यूज़न की बात करेंगे, भाई डिफ्यूज़न की बात आपने सुनी है ना, डिफ्यूज़न प्रोसेस पढ़ा था कि हमारे पास चीज़ें हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जाती हैं। अगरबत्ती वाला आपने एग्जांपल देखा था कि कमरे में एक रूम में आपने एक कॉर्नर में अगर एक अगरबत्ती को लिट किया, उसको बर्न किया, तो पूरे एंटायर रूम में उसकी स्मेल फैल जाती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे Gases वाले पार्टिकल्स होते हैं, इनमें डिफ्यूज़न की रेट बहुत फास्ट होती है। ये पार्टिकल्स बहुत दूर तक ट्रेवल कर सकते हैं आसानी से क्योंकि इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स बहुत कम होता है। जबकि Solid के केस में ऐसा नहीं है। Solid के केस में सपोज मेरे पास आयरन नेल रखी हुई है, लोहे की कील रखी हुई है, तो क्या उनमें डिफ्यूजन हो जाएगा? दो आयरन नेल अगर मैं पास पास रखूंगा तो क्या वो डिफ्यूज हो जाएंगे आसानी से? तो ऑब्वियसली बात नहीं होंगी, मिक्स थोड़ी ना हो जाएंगी। दो कील रखी हुई, एक पेंसिल के ऊपर दूसरी पेंसिल रख दूँ तो क्या मिलके एक पेंसिल बन जाएगी? तो ऑब्वियसली बात नहीं हो सकता ऐसा। तो Solids में डिफ्यूजन बहुत कम या ना के बराबर होता है, जबकि Liquids में डिफ्यूजन फिर भी काफ़ी आसानी से हो जाता है। कैसे? आपके पास सपोज बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल, हमारे पास पानी था एक ग्लास में, है ना, उसके अंदर मैंने पाँच छः ड्रॉपलेट इंक की डाल दी और उसको शेक कर दिया, तो बड़े आराम से वो इंक उस पानी के अंदर डिजॉल्व हो जाएगी। तो इंक भी लिक्विड थी, पानी भी लिक्विड था, तो इसका मतलब Liquids में डिफ्यूजन बड़े आराम से हो जाता है। दो डिफरेंट टाइप की जब चीज़ें आपस में मिक्स हो जाती हैं तो उसी चीज़ को हम बेसिकली डिफ्यूजन कहते हैं। अगर बायोलॉजिकल वे में जाए तो कंसंट्रेशन की बात करते हैं, बट केमिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर दो डिफरेंट टाइप की चीज़ें आपस में मिक्स हो जाती हैं आसानी से तो उसको डिफ्यूजन कहते हैं। तो Liquids में डिफ्यूजन Solid के कंपैरिजन में थोड़ा आसानी से होता है। और सबसे फास्ट डिफ्यूजन कहाँ होता है? गैस में। सपोज घर के अंदर एलपीजी है हमारे, तो एलपीजी का सिलेंडर अगर सपोज लीक हो जाए तो उस सिचुएशन में गैस की स्मेल बहुत तेज़ी से आ जाती है ना, बड़ी जल्दी एक जगह लीक हुआ, बल्कि सपोज आपके पड़ोस में कहीं पे गैस सिलेंडर लीक हो रहा है तो उसकी स्मेल आपके घर तक आ जाती है। क्यों? क्योंकि Gases की डिफ्यूजन रेट बहुत फास्ट होती है, पार्टिकल्स के बीच में स्पेस बहुत कम है, इसलिए वो बहुत दूर तक आसानी से पहुंच पाती हैं। ठीक है बच्चों, तो ये बहुत सारी बेसिक बातें आपको इन डायग्राम को देख के ही पता लग जाती हैं। अब एक एक करके तीनों को पढ़ते हैं। सबसे पहले बात आती है Solids के बारे में। अब Solids क्या होते हैं? A solid is that state of matter which has definite shape, यानी Solid एक मैटर की ऐसी स्टेट है जहां पे शेप फिक्स होती है, फिक्स मतलब डेफिनेट होती है, मास फिक्स होता है और वॉल्यूम भी फिक्स होती है, है ना। अब डेफिनेट शेप का मतलब कैसे है? सपोज मेरे पास ये एक ब्रिक है, एक ईंट है, इस ईंट की जो शेप है वो फिक्स है, आपको इस ईंट को रखने के लिए इतनी ही बड़ा जगह चाहिए। आप कहो कि सर मेरे पास एक बॉक्स है, वो बॉक्स इतना छोटा सा है, इस बॉक्स के अंदर क्या इस ईंट को फिट कर दोगे? तो आंसर है ऑब्वियसली बात है नहीं कर सकते। ईंट जितनी बड़ी है, जितनी बड़ी ये ब्रिक है, उतना ही बड़ा कम से कम आपको, बल्कि उसे थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा बॉक्स चाहिए सो that इस ब्रिक को उसमें फिट किया जा सके। यानी इसकी शेप आप चेंज नहीं कर सकते, करने की कोशिश करोगे तो टूट जाएगी, ऑब्वियसली बात है। ठीक है, तो डेफिनेट शेप होती है, एक पहचान तो ये हो गई। दूसरी बात है डेफिनेट वॉल्यूम होता है। सपोज इस ईंट को, इस ब्रिक को बनाने में जो सैंड है ना, क्ले, जो भी इसमें मटेरियल लगा हुआ है, वो मटेरियल सपोज एक किलो लगा हुआ है, है ना, एग्जाम्पल के तौर पे, तो ये फिक्स होगा ना। ऐसा थोड़ी ना होगा कि एक ब्रिक सपोज आपके मेरठ में थी, उस ब्रिक को वहाँ से राजस्थान ले गए तो उसमें जो वॉल्यूम है वो चेंज हो गया, नहीं होगा ना। मतलब जितना मटेरियल किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को बनाने में लगा है वो तो सेम रहेगा। तो ये वॉल्यूम की बात होती है यहाँ पे। तो इसका मतलब Solid सब्सटेंसेस की वॉल्यूम भी सेम होती है और उनकी शेप भी चेंज होती है। शेप क्यों, शेप भी सेम क्यों होती है? क्योंकि इनमें रिजिडिटी ज़्यादा होती है, ये बहुत स्ट्रेंथ वाले होते हैं। आसानी से ऐसा थोड़ी ना कि ब्रिक को आपने पिचका दिया, सर हम ऐसे फोर्स लगा देंगे चारों तरफ से और उसको दबा के इस बॉक्स के अंदर भर देंगे, ऐसा थोड़ी ना हो सकता है। तो इसका मतलब Solid सब्सटेंसेस की शेप भी चेंज नहीं हो सकती, उसका वॉल्यूम भी चेंज नहीं होता है। अगर एग्जाम्पल के तौर पर बात करें, बहुत डाउट होता है बच्चों को, शुगर, सपोज शुगर के पार्टिकल्स हैं, चीनी के पार्टिकल्स हैं। अब शुगर का एक सिंगल क्रिस्टल आप उठा के देखिए, उस एक सिंगल क्रिस्टल की जो शेप है, उसकी जो वॉल्यूम है, उसमें जितनी वो चीनी है वो तो फिक्स है ना, उसका मास भी फिक्स है। तो जब छोटी चीज़ों के बारे में बात करते हैं जिसमें पार्टिकल्स होते हैं, जैसे शुगर का पार्टिकल ऐसे हो गया, सॉल्ट के बारे में बात करें तो सर सॉल्ट का पार्टिकल और छोटा सा होगा, बिल्कुल डॉट की तरह। तो एक सिंगल पार्टिकल की अगर इनमें बात करें तो इनकी शेप भी फिक्स होती है, इनका साइज भी फिक्स होता है। तो इसलिए शुगर और सॉल्ट भी Solid ही कहे जाएंगे, क्योंकि वहां पे आप क्वांटिटी में बात कर रहे हो, बहुत सारे पार्टिकल्स की बात कर रहे हो। एक बार में एक पार्टिकल को देखो ध्यान से, उसकी शेप भी फिक्स है, उसकी वॉल्यूम भी फिक्स है, उसका मास भी फिक्स है। That's why sugar, salt, ये सब क्या है, Solid में आएंगे, ये लिक्विड या Gases नहीं होती हैं। ठीक है बच्चों, तो ये बहुत सिंपल सी बात हुई। अब इसके बाद आप क्या करोगे, ये जो ब्लैक कलर से मैंने पीपीटी में लिखा हुआ है इसे लिखोगे, फिर नीचे क्या लिखोगे इसी के फॉर एग्जाम्पल करके, क्या क्या एग्जाम्पल होते हैं Solids के। एग्जाम्पल्स में नाम मैं तुम्हें दिखा देता हूँ, उनको आप वर्ड्स में लिख लेना। यहाँ पे देखो ये जितने भी तुम्हें नाम दिखाई दे रहे हैं, जितने भी तुम्हें फोटो दिखाई दे रही हैं, ये सारे किसके एग्जाम्पल्स हैं, Solids के हैं। शुगर हो गया, ब्रिक हो गई, बुक्स हो गया, पेन हो गया, टेबल हो गया, अलमीरा हो गई, ऐसे पता नहीं कितने एग्जाम्पल्स होते हैं Solids के। तो कुछ पाँच छः एग्जाम्पल्स ऐसे ही हैं, आप ये वाले लिखना चाहो ये लिख लो, अपनी मर्जी से कुछ एग्जाम्पल जस्टिफाई करना चाहो वो लिख लेना। तो चार पांच एग्जाम्पल्स आप लोग इस जगह पे जस्टिफाई कर दीजिएगा एग्जाम्पल लिख के Solids के नीचे। ठीक है, तो बाकी बातें मैंने तुम्हें समझा दी। तो ये Solids के हमारे पास एग्जाम्पल हो गए।
फिर बात आती है सेकंड स्टेट की, उससे पहले एक प्रॉपर्टीज़ पढ़ लेते हैं Solid की। तो Solid के बारे में बेसिक पढ़ लिया क्या होता है, Solids के हम लोगों ने एग्जाम्पल देख लिए, कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज़। बेसिक प्रॉपर्टीज़ क्या है भैया, Solids की जो शेप होती है वो भी फिक्स होती है, उनकी वॉल्यूम भी फिक्स होती है, क्योंकि उन Solids को हम आसानी से कंप्रेस नहीं कर सकते। Solids का कंप्रेशन, उस पर प्रेशर लगा के उसको दबा देना पॉसिबल नहीं होता है। एक आयरन नेल है, सपोज करो इतनी बड़ी आयरन नेल है हमारे पास कोई, ये आयरन नेल है इतनी बड़ी, तो क्या इस आयरन नेल को पिचका के छोटा कर दोगे आप? तो ऑब्वियसली बात नहीं कर सकते। बहुत ज़्यादा फोर्स लगाएंगे तो या तो ये ब्रेक हो जाएगी या फिर ज़्यादा टेम्परेचर अगर दोगे इसको तो ये मेल्ट हो जाएगी। बट इसकी शेप आप बिना मेल्ट किए या बिना बहुत तो इसको ब्रेक किए आप नहीं चेंज कर सकते। तो इसका मतलब ये Solids को आसानी से कंप्रेस कर पाना पॉसिबल नहीं होता है। That's why इनकी शेप भी फिक्स होती है और उनका वॉल्यूम भी फिक्स होता है। Solids की डेंसिटी बहुत हाई होती है, आपको बताया है पार्टिकल्स बहुत पास पास होते हैं इसलिए डेंसिटी बहुत हाई होती है। Solids में रिजिडिटी होती है, रिजिडिटी का मतलब इनमें स्ट्रेंथ, इनमें ताकत ज़्यादा होती है, है ना, आसानी से इनको तोड़ पाना पॉसिबल नहीं होता है। चलिए, ये रिजिडिटी वेरी करती है, कुछ Solid में कम होगी, कुछ में ज़्यादा होगी। जैसे चौक है, चौक भी तो Solid में आएगा, तो वहाँ रिजिडिटी थोड़ी सी कम है, वो आसानी से टूट जाती है। बट चौक भी तो Solid में आएगी ना, एक जितनी बड़ी चौक है उसको रखने के लिए स्पेस फिक्स चाहिए ना, उसकी शेप फिक्स है, आप चौक को दबा के उसको छोटा थोड़ी ना कर सकते हो। तो रिजिडिटी होती है वहाँ पे भी, ये थोड़ी सी कम होती है, बस इतना फ़र्क है, है ना। चलो नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है, Solids have strongest force of attraction between the molecules. Starting में जो डायग्राम दिखाया था वहाँ समझा चुका हूँ मैं यह बात भी कि Solids के पार्टिकल्स के बीच में जो अट्रैक्शन फोर्स होता है वो भी सबसे ज़्यादा होता है, सबसे स्ट्रांग होता है, इसलिए तो डेंसिटी बहुत हाई होती है। ठीक है, नेक्स्ट चीज़ क्या है कि डिफ्यूज़न जो होता है Solids में, एक Solid दूसरे Solid में बहुत स्लोली डिफ्यूज़ होता है या फिर ना के बराबर डिफ्यूज़ होता है। कि अगर एक चौक है मेरे पास या एक लोहे की कील है, आयरन नेल है, उसके पास दूसरी आयरन नेल ला के रख दोगे तो मैंने बताया ना मिक्स होके एक सिंगल आयरन नेल थोड़ी ना बन जाएगी, या एक आयरन का थोड़ा सा पार्ट निकल के दूसरे के अंदर थोड़ी ना चला जाएगा। तो इसका मतलब Solids में डिफ्यूज़न की रेट सबसे कम होती है, सबसे स्लो होती है। तो ये कुछ बेसिक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हो गई Solids की। पांच प्रॉपर्टी हैं, किसी में छः आएंगी, किसी में सात आएंगी, तो एटलीस्ट आपको चार से पांच प्रॉपर्टीज सबकी याद होनी चाहिए कंपैरेटिव वे में। मतलब जब Solid के बाद Liquid Gas भी पढ़ लोगे तो पता होना चाहिए कि ये बात कि अगर मैं डेंसिटी की बात कर रहा हूँ तो Solid में कैसी थी, Liquid में कैसी थी और गैस वाले स्टेट में कैसी थी। अगर मैं बात कर रहा हूँ strongest force of attraction, attraction force की बात कर रहा हूँ, तो Solid में अट्रैक्शन फोर्स कैसा होता है, Liquid में कैसा होता है और Gases में कैसा होता है। तो इसलिए कंपैरेटिव स्टडी कर लेना, तीनों प्रॉपर्टीज जब आप पढ़ लोगे तीनों चीज़ों के बारे में तो उन प्रॉपर्टीज़ को ध्यान से देख लेना कि तीनों में क्या डिफरेंस आ रहा है। तो अभी तो Solids की प्रॉपर्टी पढ़ाई हमने, Solids पूरा किया। अब बात आती है Liquids की। Liquids में क्या होता है, Liquids में इनकी वॉल्यूम तो फिक्स होती है बट शेप फिक्स नहीं होती। Liquid is that state of matter which has definite mass. Mass fix होगा, ऑब्वियस सी बात है, वॉल्यूम फिक्स होगी, बट उसकी शेप फिक्स नहीं होती है। क्यों? आप लिक्विड को जिस पर्टिकुलर बर्तन में गिरा दोगे लिक्विड उसी की शेप ले लेगा। भाई एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं बात करूं, सिंपल सी बात कि मेरे पास यहाँ पे एक ग्लास है, है ना, यहाँ पे इस ग्लास के अंदर मेरे एक मेरे पास एक यहाँ पे सपोज इतना इस तरह का बीकर है, एक बाउल था इस तरह से मेरे पास, इस बाउल के अंदर वाटर भरा हुआ है, <clears throat> ठीक है, ये वाटर भरा हुआ है। अब, अब मैं चाहूँ तो इस वाटर को इस ग्लास के अंदर भी तो रख सकता हूँ, मना थोड़ी ना करेगा वाटर कि मैं तो बाउल में हूँ, मैं ग्लास में नहीं आ सकता, यानी इसकी शेप चेंज हो सकती है आराम से वाटर की। तो लिक्विड्स को जिस पर्टिकुलर कंटेनर में रखते हैं लिक्विड उन्हीं की शेप ले लेते हैं, इसलिए उनकी शेप फिक्स नहीं होती है, जबकि उनकी वॉल्यूम फिक्स होती है। भाई एक लीटर पानी को रखने के लिए एक लीटर की बॉटल चाहिए, क्या मुझे बताओ एक लीटर पानी आधा लीटर की बॉटल में आ जाएगा या एक लीटर पानी सेवन हंड्रेड एम एल की बॉटल में आ जाएगा? तो ऑब्वियस सी बात है नहीं आएगा। अगर सेवन हंड्रेड की बॉटल में सेवन हंड्रेड एम एल पानी आएगा, ऊपर का सारा पानी बाहर निकल जाएगा। तो वॉल्यूम फिक्स होती है, यानी जगह तो उतनी ही चाहिए रखने के लिए, बट इतना है जिस शेप के बर्तन में रखोगे उसी में वो आ जाएगा, इसलिए शेप फिक्स नहीं होती है। इस पर क्वेश्चन भी बनता है, प्रॉपर्टीज में समझा दूंगा। They have the ability to flow easily. इसमें फ्लो होने की एबिलिटी बहुत अच्छी होती है कि अगर पानी को ज़मीन पे गिराओगे तो पानी फ्लो होके एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक आराम से चला जाता है, बहने लगता है वो। तो फ्लोइंग एबिलिटी बहुत अच्छी होती है, इसलिए लिक्विड्स को हम लोग जनरली क्या बोलते हैं, लिक्विड्स में भी फ्लो होने की एबिलिटी अच्छी होती है और जो गैसेज होती हैं उनमें भी अच्छी होती है। इसलिए लिक्विड्स और गैसेज को कॉमन टर्म्स में हम लोग बोलते हैं फ्लूइड्स। तो उनको क्या बोलते हैं, फ्लूइड। फ्लूइड मतलब ऐसे सब्सटेंस जो फ्लो हो सकते हैं आसानी से। तो लिक्विड्स और गैसेस को कंबाइंड फॉर्मेट में फ्लूइड बोलते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए एग्जाम्पल जब लिखोगे उसके नीचे फॉर एग्जाम्पल करके तो इनमें से सारे नाम लिख लेना। ये वाटर है, पेट्रोल है, केरोसिन ऑयल है, मिल्क हो गया, सॉफ्ट ड्रिंक्स हो गई, इसके अलावा मरकरी, ये पारा होता है ना मरकरी जो थर्मोमीटर के अंदर भी होता है, तो ये मरकरी है, ये सब लिक्विड स्टेट में तो होते हैं सारी की सारी चीज़ें। तो लिक्विड्स के एग्जाम्पल आ जाएंगे। भाई बॉटल में से पानी निकाल रहे हो ग्लास में आ जाएगा ना, मना थोड़ी ना करेगा। मतलब लिक्विड्स को आप जिस कंटेनर में रखोगे उसी की शेप वो एक्वायर कर लेंगे, इसलिए इनकी शेप फिक्स नहीं होती है, वॉल्यूम फिक्स होता है। ये दो लीटर की बॉटल है कोल्ड ड्रिंक की, तो दो लीटर ही तो कोल्ड ड्रिंक आएगी, दो लीटर से ज़्यादा थोड़ी ना आ सकती है। इसमें चार लीटर कोल्ड ड्रिंक भरना चाहो एक बॉटल में आ जाएगी क्या? तो ऑब्वियसली बात नहीं आएगी। तो नहीं, वॉल्यूम फिक्स है, शेप फिक्स नहीं है। किसी भी बर्तन में रखो बट आएगा उतना ही जितना उस पर्टिकुलर बर्तन की कैपेसिटी है, जितनी उसकी वॉल्यूम है। ठीक है बच्चों, चलिए प्रॉपर्टीज़ पे आते हैं। तो लिक्विड्स की जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं, यहाँ पांच प्रॉपर्टी लिखी हुई हैं। सबसे पहले वाली जो प्रॉपर्टी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसके ऊपर आपका क्वेश्चन भी बनता है एग्जाम में। क्या प्रॉपर्टी? वही इनकी जो शेप होती है वो फिक्स नहीं होती। Liquids do not have a fixed shape but have a fixed volume. Volume fix होता है, ऑब्वियसली बात है, because they take the shape of that container in which we kept them. हम जिस बर्तन में लिक्विड को भरते हैं लिक्विड उसी की शेप ले लेता है, बट जितना लिक्विड है उतना ही बड़ा बर्तन चाहिए, यानी वॉल्यूम कैसी है, फिक्स है। आपको ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी, ठीक है बच्चों। चलिए, डेंसिटी जो लिक्विड की होती है वो कम होती है Solid से। याद करो स्टार्टिंग का डायग्राम, Solids के पार्टिकल्स जो थे वो बहुत पास पास थे, बहुत कम स्पेस था उनके बीच में, याद है या नहीं है? Solids में तो ऐसा था, जबकि Liquids के केस में हम लोगों ने अगर देखा था कि सर लिक्विड की अगर बात करें तो पार्टिकल्स के बीच में थोड़ा सा ज़्यादा गैप होता है, बात समझ में आ रही है? तो इसलिए Liquids की डेंसिटी, क्राउडनेस कम हो गई ना, तो डेंसिटी लिक्विड में थोड़ी सी कम होती है Solid के कंपेरिजन में। Liquids are slightly more compressible, liquids को कंप्रेस आसानी से कर सकते हो, थोड़ा सा कंप्रेस कर सकते हो। मान लीजिए पानी है, पानी पे हाथ लगाओगे तो पानी को दबा दोगे ना आराम से, मना थोड़ी ना करेगा। सपोज करो ईंट है, ब्रिक है हमारे पास, ब्रिक पे प्रेशर लगाओगे तो ऐसा थोड़ी ना हो जाएगा कि ब्रिक पिचक जाएगी। सपोज मेरे पास ये ब्रिक है, आपने क्या करा, ऊपर से प्रेशर लगाया इस ब्रिक के ऊपर, और आप ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि थोड़ी सी देर के बाद जो ये ब्रिक है इसकी शेप यूँ हो जाएगी, ऐसा पॉसिबल है क्या आपके प्रेशर लगाने से? तो ऑब्वियसली बात है नहीं हो सकता ऐसा। यानी Solids कंप्रेसिबल नहीं होते हैं, बहुत रेयर होते हैं, बहुत मुश्किल से Solid को कंप्रेस कर सकते हो। या यानी कि कंप्रेस करने की अगर कोशिश करोगे Solids को तो या तो वो टूट जाएँगे या उनकी शेप चेंज हो जाएगी, सिंपल सी बात। जैसे रबर बैंड है, बच्चे डाउट पूछते थे रबर बैंड तो Solid है, उसकी तो शेप चेंज हो जाती है। तो भैया आपने फोर्स लगाया तो उसकी शेप पूरी की पूरी बदल गई ना, उसकी प्रॉपर्टी में एक नई प्रॉपर्टी भी आ गई, वहाँ इलास्टिक प्रॉपर्टी होती है, रबर खिंच सकती है। तो हम इलास्टिक अगर ऑब्जेक्ट को छोड़ दें, इनके बारे में बात ना करें, तो बाकी जितने भी Solid हैं उनको आप कंप्रेस नहीं कर पाओगे। लोहे की कील आपके पास है, दोनों साइड से प्रेशर लगा के दबा दोगे क्या आप उसे? तो नहीं कर सकते। Liquids में कंप्रेसिबिलिटी थोड़ी सी ज़्यादा होती है Solids के कंपैरिजन में, तो यही प्रॉपर्टी लिखी हुई है। नेक्स्ट में क्या है, liquids have weaker force of attraction between the molecules than the solids but stronger than gases. Liquids के पार्टिकल्स के बीच में जो इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स होता है वो Solid के कंपैरिजन में तो कम होता है, तभी तो पार्टिकल थोड़े दूर दूर हैं, बट Liquids की बात करें तो सॉरी Gases की बात करें तो Gases के कंपैरिजन में वो फोर्स थोड़ा सा ज़्यादा होता है, यानी इंटरमीडिएट वैल्यू हो गई। Liquids के पार्टिकल्स के बीच में जो अट्रैक्शन फोर्स है वो Solid से तो कम हुआ बट Gases के कंपैरिजन में थोड़ा सा ज़्यादा हुआ, है ना। तो यानी Solid से अगर कम फोर्स है इनके पार्टिकल्स के बीच में तो ये पार्टिकल थोड़े दूर दूर होंगे, थोड़े से फ्री होंगे मूव होने के लिए, जबकि Gases के केस में ऐसा नहीं हुआ करता। ठीक है बच्चों, चलिए, the particles of two different liquids can diffuse into one another. दो अलग अलग लिक्विड अगर मेरे पास हैं तो उनको आपस में मिक्स कर सकते हैं। देखो डायग्राम देख लो आप लोग दो यहाँ पे बड़े आराम से, तो हमारे पास किस तरह से डायग्राम है। यहाँ पे जो इस वाले डायग्राम को देखोगे, यहाँ पे मैंने इंक रेड कलर की इंक डाली है पानी के अंदर, तो ऑब्वियसली बात है मिक्स हो जाएगी उसके अंदर, तो डिफ्यूजन हो पा रहा है ना Liquids का आराम से।
दो Liquids आपस में आसानी से इंटरमिक्स हो सकते हैं, इसलिए यहाँ पे हमें पता होना चाहिए कि डिफ्यूज़न की जो रेट होती है वो Solids में तो ना के बराबर होती है, Liquids में थोड़ी सी ज़्यादा होती है। तो चीज़ें आपको रट्टा नहीं मारनी है, तीनों मतलब Solid, Liquid और Gases की properties को साइड बाय साइड उसको देख के अच्छे से स्टडी करना कि कौन सी चीज़ किसमें कैसे वर्क कर रही है, तभी समझ में आएगा। रटोगे कोई फ़ायदा नहीं है, चीज़ें अब रटने वाली नहीं है। अब ऐसा नहीं होता है एट्थ क्लास की तरह की गिनती के आठ दस क्वेश्चन है उन्हीं में से एग्जाम में पेपर आएगा। अब आपको टॉपिक्स समझने होते हैं कि ये टॉपिक है, इनके बारे में सारी बातें पढ़नी है। अब उससे जो क्वेश्चंस फ्रेम होंगे, जो क्वेश्चंस बनाए जाएंगे, उन क्वेश्चंस के आंसर हम लोग तभी कर पाएंगे जब आपको सारी बातें पता होगी। तो अब गिनती के क्वेश्चंस करने वाला सिस्टम नहीं होता है, नाइन्थ क्लास से चीज़ें बदल जाती हैं बहुत कुछ। तो आपको टॉपिक्स पढ़ने होते हैं अच्छे से, उन टॉपिक्स को समझना होता है और उसके ऊपर क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होते हैं। तो उसके लिए तुम्हें प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, चीज़ों को देखिए बहुत आराम से, हर लाइन को पढ़िए, समझने की कोशिश कीजिए एंड आफ्टर that उसको नोट डाउन कीजिए, ठीक है ना। तो इस Liquids की properties हमारे पास हो गई। अब पढ़ते हैं Gases को। तो अगली स्लाइड में हमारी गैस की बात आ गई। तो गैस क्या होगा? Gas is that state of matter which has a definite mass. Mass तो फिक्स होगा भी, वजन तो गैस का फिक्स ही होगा ना, जितनी भी गैस तुम्हारे पास है। बट यहाँ पे बाकी दोनों चीज़ें डेफिनेट नहीं होती, ना तो डेफिनेट वॉल्यूम होता है Gases का और ना ही डेफिनेट शेप होती है। चलो अच्छा, में डेफिनेट शेप नहीं होती, समझ में आता है कि गैस को हम जिस कंटेनर में भरेंगे उसमें आ जाएगी। भाई बड़े-बड़े कंटेनर से गैस हम छोटे-छोटे सिलेंडरों में भर के भेजते हैं ना, तो आ जाती है, कोई दिक्कत नहीं है, शेप चेंज करने में कोई दिक्कत नहीं है। बट वॉल्यूम भी सेम नहीं होता है क्या, मतलब वॉल्यूम भी फिक्स नहीं होता? तो आंसर है हाँ, एक किलो की गैस आधा किलो के बर्तन में आ जाएगी। आप कहोगे कैसे आएगी? अब मुझे बताओ, आपके घर में जो एलपीजी आती है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, वो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस की जो रिफिलिंग होती है, एक तो सिलेंडर का वजन हो गया, सिलेंडर का वजन पंद्रह किलो भी होता है, कुछ का सोलह किलो भी होता है, डिपेंड करता है। हम हाउस होल्ड सिलेंडर की बात कर रहे हैं, हलवाइयों के यहाँ जो सिलेंडर होते हैं वो थोड़े से बड़े होते हैं, उनकी बात नहीं हो रही है। घर में जो खाली सिलेंडर होता है वो पंद्रह या सोलह किलो के आसपास का होता है। बट रिफिलिंग जो होती है उसमें एलपीजी जो भर के आती है, भाई सिलेंडर तो एक बार में खरीद लिया ना, उसके बाद में रिफिलिंग ही तो कराते हो बार बार, खाली सिलेंडर दे देते हो, भरा हुआ सिलेंडर ले लेते हो, तो रिफिलिंग के तो पैसे देते हो। तो 14.2 केजी एलपीजी हाउस होल्ड में आती है, इतने किलोग्राम एलपीजी आती है किसके लिए? फॉर हाउस होल्ड। हाउस होल्ड मतलब हमारे घरों में इतनी एलपीजी आती है सिलेंडर में भर के। अब इतना छोटा सा सिलेंडर, उसमें 14.2 केजी एलपीजी फिक्स है, ये बिल्कुल भी कम ज़्यादा नहीं होती। तो 14.2 केजी एलपीजी कैसे आ गई? यानी उस गैस को, उस गैस को कंप्रेस कर करके कर करके उस सिलेंडर के अंदर भर दिया गया है। यानी कि Gases की कंप्रेसिबिलिटी बहुत अच्छी होती है, इसलिए ज़्यादा गैस को थोड़ी कम जगह पे हम लोग भर सकते हैं। अब ऐसा भी नहीं होगा कि उस 14.2 केजी गैस को जितना बड़ा सिलेंडर तुम्हारा है उससे आधे वाले सिलेंडर में रख लोगे। कंप्रेशन की भी तो एक लिमिट होगी ना कि इससे ज़्यादा कंप्रेस नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसका मतलब हमारे पास Gases में ना तो वॉल्यूम फिक्स होती ना ही शेप फिक्स होती। वॉल्यूम फिक्स ना होने का मतलब क्या है कि थोड़ी सी ज़्यादा अमाउंट की गैस, एक किलो की गैस आधा किलो के बर्तन में एडजस्ट हो जाएगी।
या दो किलो की गैस मेरे पास डेढ़ किलो के बर्तन में एडजस्ट हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। तो वॉल्यूम फिक्स नहीं है और शेप तो ऑब्वियसली बात फिक्स नहीं है। गैस को जिस बर्तन में भरोगे उसमें आ जाएगी। आपने लाइटर देखे होंगे जिनमें लिक्विड भरा हुआ होता है, जलाने वाले लाइटर होते हैं, जो सिगरेट वगैरह लोग पीते हैं उनके पास लाइटर होते हैं। उस लाइटर के अंदर भी तो एलपीजी वाला लिक्विड केमिकल भरा होता है। भाई एलपीजी गैस है, उसको इतना कंप्रेस कर देते हैं, इतना कंप्रेस कर देते हैं कि कंप्रेस करते करते वो गैस सिलेंडर के अंदर लिक्विड फॉर्मेट में आती है। तभी तो बोलते हैं आप एलपीजी को लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। यानी आपने गैस को इतना कंप्रेस किया कि उसकी स्टेट ही चेंज हो गई, वो गैस के गैस चेंज हो गई किसमें हो गई, लिक्विड में कन्वर्ट होकर आपके सिलेंडर में भरी जाती है। जब ऊपर से आप रेगुलेटर लगाते हो और नोजल खोलते हो रेगुलेटर की, तो वापस वो लिक्विड जब प्रेशर कम होता है तो वापस गैस में बन के आपके बर्नर में आके जलना शुरू कर देता है गैस के फॉर्मेट में। ठीक है, इतनी स्टोरी हो गई। तो गैसेस के अंदर भी फ्लो करने की एबिलिटी बहुत अच्छी होती है। कहीं पे एक जगह गैस लीक हो रही हो तो लास्ट जगह तक उसकी स्मेल आ जाएगी अगर उसमें स्मेल है तो, क्योंकि बहुत सारी गैस ऐसी होती है जिनकी कोई स्मेल नहीं होती, तो ऑब्वियसली बात है उनकी कोई स्मेल आएगी नहीं। भाई एयर में नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कभी बैठे बैठे स्मेल आती है क्या कि नाइट्रोजन की स्मेल आ रही है ऑक्सीजन की आ रही है? नहीं आती ना। तो उसका मतलब बहुत सारी गैसेस ऐसी भी होती है जिनकी कोई स्मेल नहीं होती। ठीक है, चलो एग्जाम्पल में लिख लेना ये गैस। एलपीजी फुल फॉर्म पूछ लेते हैं एग्जाम में, याद रखिएगा फुल फॉर्म एग्जाम में नाइन्थ क्लास में पूछी जाती हैं। तो एलपीजी की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, स्पेलिंग गलत मत करना। लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, ऑक्सीजन हो गई, हाइड्रोजन हो गई, सीएनजी। सीएनजी की फुल फॉर्म क्या होती है बताइए ज़रा। सीएनजी के आजकल सबसे ज़्यादा क्या होती है, गाड़ियों में यूज़ होती है सीएनजी। जितने भी आप ऑटो रिक्शा देख लो, ऑटो रिक्शा के अंदर सीएनजी होती है। दिल्ली के अंदर जो बहुत सारी लो फ्लोर बसेस चलती है उनमें सीएनजी होती है। तो सीएनजी काफ़ी अच्छी गैस होती है, पॉल्यूशन कम करती है, इसलिए व्हीकल्स में बहुत यूज़ करते हैं इसको। इसके अलावा कुछ जो थर्मल इलेक्ट्रिसिटी के प्लांट होते हैं, थर्मल एनर्जी पावर प्लांट जहाँ पे बिजली बनाई जाती है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं, तो वहाँ पर भी सीएनजी को बर्न किया जाता है। सीएनजी को बर्न करके वहाँ पे पूरा प्रोसेसिंग होती है, मैं उस पर भी नहीं जा रहा हूँ, तो वहाँ से इलेक्ट्रिसिटी बनती है। तो उसकी फुल फॉर्म क्या होती है? फुल फॉर्म होती है compressed, C stands for compressed, N stands for natural और G stands for gas. Compressed natural gas. ठीक है, नेचुरल गैस को कंप्रेस करके हमने सिलेंडर्स में या पाइपलाइंस पे भर के भेज दिया, तो इसलिए उसे क्या बोलते हैं, सीएनजी बोलते हैं। तो ये गैसेस के एग्जाम्पल हो गए। प्रॉपर्टीज़ पे आते हैं हम गैसेस की। कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं, एक एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी है यहाँ पे सिक्स्थ वाली, बाकी सब सेम सी होंगी। तो पहली प्रॉपर्टी है गैसेस की ना तो शेप फिक्स होती है ना ही वॉल्यूम फिक्स होता है। ज़्यादा गैस कम जगह पे आ जाएगी और किसी भी शेप के बर्तन में उसको भर के रख सकते हो। गैसेस की डेंसिटी बहुत ही कम होती है, भैया इतने दूर दूर पार्टिकल है तो डेंसिटी कम ही होगी ना। ठीक है, गैसेस आर हाईली कंप्रेसिबल। क्यों इतना कंप्रेस कैसे कर पा रहे हो? क्योंकि इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस जो है वो बहुत ज़्यादा है गैसेस के अंदर। पार्टिकल्स दूर दूर हैं तो प्रेशर लगा के उनको पास पास लेके आ सकते हो, तो इसलिए गैसेस की कंप्रेसिबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। इसलिए हमारी इतनी सारी एलपीजी हमारे घर के सिलेंडर के अंदर फिल होके, उस छोटे से सिलेंडर के अंदर 14.2 केजी एलपीजी फिल होके आ जाती है, क्योंकि उसको कंप्रेस करके फिल करते हैं हम लोग।
नेक्स्ट में क्या है, Gases है weakest force of attraction between the molecules. सबसे ज़्यादा, अम, जो अट्रैक्शन फोर्स था वो कहाँ पे था, Solids में था। उससे कम कहाँ पे था, Liquids में था। सबसे कम कहाँ पे था, Gases में था। तो ऐसे क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है आपके एग्जाम में, वो बोल देंगे कि arrange the following substances in the increasing order of, uh, attraction force. तो सपोज तुम्हें तीन सब्सटेंस दे दिए, एक Solid टाइप का दे दिया कोई, एक Liquid टाइप का दे दिया कोई, एक गैस टाइप का दे दिया कोई। तो आप कैसे अरेंज करोगे? सबसे पहले कौन सा लिखोगे, जो Solid वाला होगा, यानी जो Solid सब्सटेंस होगा। सपोज उसने Solid सब्सटेंस में आयरन नेल दे दिया तो आयरन सबसे पहले आएगा, उसमें सबसे ज़्यादा फोर्स होगा। उससे कम किस में होगा, सपोज वाटर दे दिया उसने, वाटर में होगा। उससे कम किस में होगा, सपोज उसने ऑक्सीजन दे दी, ऑक्सीजन में होगा। तो अट्रैक्शन फोर्स के डिक्रीजिंग ऑर्डर में है। हाईएस्ट अट्रैक्शन फोर्स आयरन में बिकॉज Solid है, उससे कम Liquid में क्योंकि हमारे पास Liquid में उससे कम फोर्स होता है, सबसे कम Gases में यानी ऑक्सीजन में। तो ऐसे क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं। क्वेश्चन करेंगे मतलब करने आपको तब आ जाएंगे जब आप इन चीज़ों को पढ़ के प्रैक्टिस करोगे अपनी बुक से, जो बुक आपको मिली हुई है। ठीक है बच्चों, एनसीईआरटी में जो क्वेश्चन है वो आपको करा ही रहा हूँ, तो आपको उसके अलावा एक रेफरेंस बुक भी चाहिए जिससे आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर सको। और वो एनसीईआरटी एग्जाम्पलर है, जो एनसीईआरटी एट फिंगर टिप्स वाली जो बुक है जो आपको दी गई है, काफ़ी बच्चों ने जो ले ली है, उस बुक के अंदर बहुत सारी वैरायटी के एमसीक्यूज ऑलरेडी दे रखे हैं। तो टॉपिक पढ़ते जाइए और उस पर, उस पर्टिकुलर बुक से सॉल्व करते जाइए। ठीक है, नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है कि डिफ्यूजन की जब बात आती है तो भैया Gases में डिफ्यूजन सबसे फास्ट होता है, एक चीज़ से दूसरी चीज़ में Gases बड़ी आसानी से डिफ्यूज हो जाती हैं। अगरबत्ती को एक रूम में जलाया तो अगरबत्ती के जो धुएं के पार्टिकल्स थे वो सारे पार्टिकल एयर में डिफ्यूज हो गए ना, और एयर में डिफ्यूज होके एक कॉर्नर से पूरे रूम में फैल गए। तो इसलिए Gases में डिफ्यूजन सबसे फास्ट होता है, Liquids में उससे कम होता है और, अ, Solids में ना के बराबर डिफ्यूजन होता है। लास्ट प्रॉपर्टी थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है, gaseous particles move randomly at high speed and hit each other and also walls of the container, so they exert pressure. जब गैस को सिलेंडर के अंदर आपने भर दिया तो उसके जो छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स होंगे वो क्या करेंगे, वो इस तरह से कंटेनर की वॉल पे प्रेशर क्रिएट करेंगे। ये गैस के मॉलिक्यूल्स हैं इस तरह से, तो ये गैस के मॉलिक्यूल्स क्या कर रहे हैं, these are what, these are gas molecules. तो ये जो कंटेनर की वॉल्स हैं उन पर भी प्रेशर लगाएंगे, टकराएंगे ना, इनकी टक्कर होंगी बहुत सारी, तो आपस में भी कॉलिजन होंगे और जो वॉल्स हैं, दीवार हैं, उन पर भी कॉलिजन होंगे। इस वजह से हमारे पास इसलिए बोलते हैं कि गैस जब किसी कंटेनर में फिल की जाती है तो कंटेनर की वॉल्स पर भी प्रेशर क्रिएट करती है। तो अगर कहीं से मैंने इस कंटेनर में होल बना दिया, इस कंटेनर को मैंने कहीं से, अ, लीक कर दिया यहाँ से इस जगह से, तो ये होल बन गया यहाँ पे, तो सारे के सारे पार्टिकल्स अगर पॉसिबल है तो इस जगह से बाहर निकलने की कोशिश करेंगे और इंस्टेंटली यहाँ से आपको गैस निकलती हुई दिखाई देगी कि यहाँ से एकदम से गैस लीक हो गई है। क्यों? क्योंकि लगातार पार्टिकल्स फोर्स लगा रहे हैं इंटरनल वॉल्स के ऊपर, जिससे कि उन पे प्रेशर क्रिएट हो रहा है। बट हमने वॉल इतनी स्ट्रांग बना रखी है कि वॉल फटेंगी नहीं, टूटेंगी नहीं। भाई एलपीजी भरी हुई है हमारे घर के सिलेंडर में, तो उसमें वॉल इतनी स्ट्रांग होती है उस आयरन मेटल की कि एलपीजी।
के पार्टिकल्स जितना भी फोर्स लगा लें उस सिलेंडर के ऊपर, सिलेंडर फटेगा नहीं अपने आप कभी भी, ठीक है ना। तो इस सिचुएशन में वो एक बात अलग है कि एलपीजी में आग लग जाए या कुछ ऐसा हो जाए तो एक अलग केस होता है, अदरवाइज नॉर्मली कभी भी अपने आप से होल नहीं होगा उसके अंदर और वो सिलेंडर की गैस बाहर लीक नहीं हो पाएगी, ठीक है बच्चों। तो इतनी बात तुम्हें समझ में आई। तो ये एक एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी आ गई कि सबसे ज़्यादा जो फोर्स एग्जर्ट होता है वो गैस के पार्टिकल्स लगाते हैं कंटेनर की वॉल पे, क्योंकि इनमें रैंडमनेस बहुत ज़्यादा होती है, इनके पार्टिकल्स बहुत दूर दूर तक आसानी से घूम फिर सकते हैं इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स कम होने की वजह से, ठीक है। तो इतनी बातें हमारे पास समझ में आ गई। ये वाली वो बुक की मैं बात कर रहा था, इस बुक के अंदर आपके सारे एमसीक्यू दे रखे हैं, सारे असर्शन रीजन टाइप क्वेश्चन दे रखे हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस अलग भी हैं, उसमें से हर एक क्वेश्चन बाद का नहीं करना है, काफ़ी सारे क्वेश्चन ऐसे जो ग्राफ वाले एक्सरसाइज में दे रखे हैं तो उनको अवॉइड करो। जो मेन क्वेश्चंस हैं आप एमसीक्यू सारे कर सकते हो, असर्शन रीजन उसमें से सारे कर सकते हो, है ना, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के जो क्वेश्चन है वो कर सकते हो, तो सब इसमें दिए हुए हैं, सबके पास ये बुक है। तो जब जितना पढ़ा दिया मैंने ये टॉपिक, उसको करने के बाद टॉपिक कवर करो एंड आफ्टर that इस बुक से प्रैक्टिस करो। ये बुक आपको प्रैक्टिस पर्पज से ही दी गई है। सारे क्वेश्चन के आंसर हैं, जो भी आपने अटेम्प्ट किया उसका आंसर चेक करो, पूरी सॉल्व है ये बुक कंप्लीटली, ठीक है बच्चों। चलिए, तो हमारे, हमारे पास आज ही अपनी नेक्स्ट वाली जो क्लास थी थर्ड, ये कवर हो गई और नेक्स्ट में हम लोग अपनी फोर्थ क्लास बाद में स्टार्ट करेंगे। तो आज हमारे पास थर्ड क्लास तक कहानी कवर हो गई। फोर्थ क्लास में हमारे पास जो स्टेट्स ऑफ मैटर आएंगी ना, वो बाकी की जो दो स्टेट ऑफ मैटर हैं, प्लाज्मा स्टेट हो गई, बॉस आइंस्टाइन कंडेंसेट वाली स्टेट हो गई, उन दो स्टेट्स के बारे में चर्चा करूंगा कि उनके ऊपर किस तरह की बातें हैं, वो होती क्या हैं एग्जैक्टली। तो आज Solid, Liquid और Gases के बारे में और उनकी properties के बारे में बहुत अच्छे से समझ के आप लोग पढ़ लेना उसको और प्रैक्टिस कर लेना क्वेश्चन बुक से, ठीक है।